Hello students, welcome again to learn with Ditiman. Last video हमने भाग 9 तक भारत के संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद जो हैं वो कर लिए थे। आज हम करेंगे भाग 10 के बाद, भाग 10 जिसमें हम देखते हैं अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्र से संबंधित अनुच्छेद, जिसमें अनुच्छेद 244 जो है वह बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है अनुसूचित क्षेत्रों और जनजाति क्षेत्रों का जिसमें प्रशासन दिया हुआ है। नेक्स्ट भाग 11, भाग 11 जो संघ राज्य के बीच में जो संबंध हैं उनके प्रति जो कानून बनते हैं उनका प्रावधान भाग 11 में दिया गया है, जिसके अंतर्गत महत्वपूर्ण रहता है अनुच्छेद दो सौ उनचास। दो सौ उनचास जो है वो राज्य सूची के अंतर्गत जो विषय होंगे उसमें कानून बनाने का अधिकार संसद को प्राप्त होगा, यानी केंद्र जो है वो राज्य सूची पर कानून बना सकती है। यह अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत आता है। उसके बाद अनुच्छेद दो सौ बासठ, अनुच्छेद दो सौ बासठ जिसमें जल संबंधी विवाद दिया हुआ है, यानी नदी जल विवाद जो है वो अंतर्राज्यीय नदियां जो हैं जहां पर जल संबंधी विवाद हो जाएंगे तो उसमें उनके जो सॉल्यूशन के लिए क्या प्रावधान होगा, यह अनुच्छेद दो सौ बासठ जो है वो बताता है। अनुच्छेद दो सौ बासठ नदी जल विवाद का प्रावधान दिया हुआ है। नेक्स्ट है, उसके बाद है भाग 12, जो केवल हमें इतना याद रखना है कि भाग 12 वित्त, संपत्ति, संविधान और वाद, इनसे संबंधित अनुच्छेद दिए हुए हैं। उसके बाद है भाग 13। भाग 13 के अंतर्गत भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार करना, वाणिज्य और समागम, ये संबंधी जो प्रावधान है वो भाग 13 के अंतर्गत दिया हुआ है। नेक्स्ट है भाग 14, जिसमें संघ और राज्य के अधीन जो सेवाएं हैं उनके, उनका जो प्रावधान है उन, वह उल्लेखित है हमारे संविधान में भाग 14 के अंतर्गत। भाग पंद्रह, भाग 15 जो है वो निर्वाचन से संबंधित प्रावधान बताता है, जिसमें अनुच्छेद 324 से लेकर 329 तक निर्वाचन संबंधी प्रावधान है, जिसमें हम देखते हैं कि अनुच्छेद 326 जो कि हमें याद रखना है, अनुच्छेद 326 जो है जिसमें हमें वोट देने का अधिकार जो है वो दिया हुआ है, जहां लोकसभा और राज्यसभा की विधानसभाओं के लिए निर्वाचनों का वयस्क मताधिकार के आधार पर होना, यह सभी मिलता है 326 के अंतर्गत। बिल्कुल याद रखना है, अनुच्छेद 326 वोट देने का अधिकार लोकसभा और राज्यसभा की विधानसभाओं, राज्यों की विधानसभाओं के लिए निर्वाचन का वयस्क मताधिकार होना। नेक्स्ट है।
भाग 16। भाग 16 कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध, कुछ वर्ग यानी अनुसूचित जाति और जनजाति, इनके संबंध में क्या उपबंध है, ये कौन से अनुच्छेद में है, यह हमें मिलता है भाग 16 के अंतर्गत अनुच्छेद 330 लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण होगा। अनुच्छेद 331 लोकसभा में एंग्लो इंडियन का प्रावधान है जो कि अब बिल्कुल समाप्त हो चुका है। अनुच्छेद 332 राज्यों की विधानसभाओं में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण होगा। और अनुच्छेद 333 ये भी समाप्त हो चुका है, राज्यों की विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व। तो यहाँ पर दो अनुच्छेद जो याद रखने हैं, अनुच्छेद 330 और अनुच्छेद 332। 330 लोकसभा में एससी एसटी के स्थानों का आरक्षण है, 332 राज्यों की विधानसभाओं में एससी एसटी का जो आरक्षण है वो प्राप्त है। नेक्स्ट है भाग 17। भाग 17 जिसमें हमारी जो राजभाषा है वह उल्लेखित है और इसे याद रखना है अनुच्छेद 343 के तहत। अनुच्छेद 343 जिसमें संघ की राजभाषा का वर्णन है। भाग 18 आपात उपबंध का प्रावधान है और यह हम देखते हैं तीन सौ बावन अनुच्छेद से लेकर 360 के अंतर्गत, जिसमें तीन अनुच्छेद हम पढ़ेंगे। तीन सौ बावन जिसमें राष्ट्रीय आपात की घोषणा है, तीन सौ छप्पन जो राज्यों के आपात की घोषणा है यानी राष्ट्रपति शासन, और अनुच्छेद 360 जो कि वित्तीय आपात के बारे में उपबंध बताता है। तो अनुच्छेद तीन सौ बावन से लेकर 360 में केवल तीन ही याद रखने हैं। अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपात, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन, अनुच्छेद 360 वित्तीय आपात के संबंध में उपबंध। नेक्स्ट अनुच्छेद 19 जो कि प्रकीर्ण से संबंधित है। यहाँ आपको याद रखने वाली कोई बात नहीं है, केवल आपको भाग याद रखना है। उसके बाद है भाग 20 जो कि संविधान के संशोधन से संबंधित है। जो भी संविधान में संशोधित हो, होते हैं वह अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत किए जाते हैं। संविधान का संशोधन करने की संसद को जो शक्ति है और उसके जो प्रोसेस है वो सभी भाग 20 के अंतर्गत संविधान के संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत दिया हुआ है। नेक्स्ट है भाग 21 अस्थायी परिवर्तित और विशेष प्रावधान जो कि अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर से लेकर तीन सौ बानवे तक है। उसके बाद लास्ट है भाग 22 जिसमें संक्षिप्त नाम, प्रारंभ और निरसन। तो यह आपको इतना अधिक याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ से प्रश्न जो है वो अभी तक नहीं पूछा गया है। जो, जो भी इम्पोर्टेंट थे वो भाग मैंने आपको बता दिए हैं, इनको बार-बार रिवाइज करिए। इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.